Hello everyone, welcome to skill IQ. Skill IQ में आपका स्वागत है। तो हमने जो है अपना सैयद वंश जो है लास्ट वीडियो में किया था और दिल्ली सल्तनत के लिए ये लास्ट वीडियो रहेगा। एक्चुअली लास्ट नहीं है, सेकंड लास्ट है, क्योंकि लास्ट में हम जो है क्या करने वाले हैं, इस वीडियो में हम लोधी वंश के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो कि फिफ्थ डायनेस्टी यानी कि चौ पांचवा वंश जो है हमारा रहेगा दिल्ली सल्तनत के लिए, जिसने दिल्ली के ऊपर राज किया। और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम दिल्ली सल्तनत कालीन जो व्यवस्था है ना, उसके बारे में बात करेंगे कि जो व्यवस्था है वो किस तरीके की रही थी। तो पांचों जो हमारे वंश थे उनमें से पांचवा वंश है लोधी वंश। एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं। पहला वंश हमारा कौन सा है दिल्ली सल्तनत के लिए? गुलाम वंश। उसके बाद दूसरा वंश हमारा कौन सा है? खिलजी वंश। आप अगर चाहें तो कमेंट बॉक्स में इनके संस्थापकों के बारे में भी बता सकते हैं। तीसरा जो वंश है हमारा दिल्ली सल्तनत के लिए वो क्या है? तुगलक वंश, ठीक है। और चौथा वंश हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था सैयद वंश, और पांचवा हम इस वीडियो में पढ़ रहे हैं या पढ़ेंगे लोधी वंश, ठीक है। और लोधियों के बाद जो है हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे दिल्ली सल्तनत का जो समय है वो ख़त्म हो जाएगा। फिर हम किसके बारे में बात करेंगे? फिर हम मुग़ल साम्राज्य के बारे में बात करेंगे। तो मुग़ल साम्राज्य के बारे में बात करेंगे नेक्स्ट से नेक्स्ट वीडियो में। तो जो हमारा लोधी वंश है वो जो है चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ जो है छब्बीस तक रहता है। और अंतिम जो वंश था वो था सैयद वंश, और सैयद वंश लगभग सैंतीस वर्षों तक सैयद वंश जो है चला था। और सैयद वंश का अंतिम सुल्तान अलाउद्दीन आलम शाह था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, अपने लोधी वंश के बारे में बातें करते हैं। दो मिनट निकाल दिए हमने ऐसे ही इंट्रोडक्शन के रूप में। तो लोधी वंश के संस्थापक थे बहलोल लोधी। बहलोल लोधी जो है लोधी वंश के क्या थे? संस्थापक थे, और इन्होंने जो है लोधी वंश की स्थापना की थी। और दूसरी बात ये, ये जो है प्रथम जो है कौन थे? ये प्रथम अफगानी राज्य की स्थापना करने वाले व्यक्ति थे। इनको ये श्रेय दिया जाता है कि इन्होंने अफगानी जो राज्य है उसकी स्थापना जो है की थी, है ना। ये जो है 19 अप्रैल चौदह सौ इक्यावन को बहलोल शाह गाजी, ये उपाधियों की पूछ लेता है कई बार, बहलोल शाह गाजी की उपाधि से ये दिल्ली के सिंहासन पर बैठे थे। उसके बाद बहलोल लोधी ने बहलोल सिक्के का प्रचलन किया था, यानी कि ये तो हम सीधा सीधा समझ जाएंगे क्योंकि बहलोल लोधी जो है लोधी वंश से संबंधित था या लोधी वंश का संस्थापक था, इसने अपने नाम से सिक्के चलाए। ये बहुत सारे राजाओं ने अपने अपने समय में किया है।
वह अपने सरदारों को मकसद ए अली कहता था। वह अपने सरदारों को क्या कहता था? मकसद ए अली कहता था। वह अपने सरदारों के खड़े रहने पर स्वयं भी खड़ा हो जाता था। अब वो सम्मान देता था या क्या करता था इसके बारे में पुख्ता कुछ बात नहीं है, बट जैसे ही उसके जो सरदार जो है खड़े होते थे तो वो भी एक तरीके से खड़ा हो जाता था। बहलोल लोदी का पुत्र था निज़ाम खान। निज़ाम खां 17 जुलाई चौदह सौ नवासी में सुल्तान सिकंदर शाह की उपाधि से जो है दिल्ली के सिंहासन पर बैठता है। यानी कि हम इस वंश के राजाओं के बारे में बात कर लेते हैं पहले। तो बहलोल लोदी, बहलोल लोदी जो है पहला राजा है जो कि लोधी वंश का संस्थापक है। दूसरा जो है इसका पुत्र था निज़ाम खां, बट उसको निज़ाम खां के नाम से नहीं जानते हैं, उसको सिकंदर के नाम से जानते हैं। ठीक है, सिकंदर के नाम से जो है उसको जानते हैं, सिकंदर लोदी। और तीसरा जो है इस वंश का राजा था इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी याद आया होगा कुछ, इब्राहिम लोदी का युद्ध जो है आ, होता है बाबर जो है बाबर के साथ, है ना। तो ये वही इब्राहिम लोदी है और इस वंश में ये तीन ही राजा होते हैं। अगर इनके आ, उसकी बात की जाए, शासन की बात की जाए, कब कब किसने शासन किया था, तो बहलोल लोदी ने जो है क्या किया था, चौदह सौ इक्यावन में स्थापना की थी और इसने जो है चौदह सौ नवासी तक जो है इसने राज किया था। उसके बाद सिकंदर आता है, सिकंदर चौदह सौ नवासी में राजा बनता है और पंद्रह सौ सत्रह तक ये राज करता है। उसके बाद आता है इब्राहिम लोदी, पंद्रह सौ सत्रह में ये राजा बनता है और पंद्रह सौ छब्बीस आपको पता ही है, पंद्रह सौ छब्बीस जो है युद्ध हुआ था इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस, ठीक है। तो ये जो है युद्ध हुआ था पानीपत का प्रथम युद्ध के नाम से इसको जाना जाता है। तो इस समय पे पंद्रह सौ छब्बीस में यानी कि चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस तक ये बहलोल, सिकंदर और इब्राहिम लोदी जो है लोदी डायनेस्टी को चलाते हैं। उसके बाद हम वापस आ जाते हैं अपनी जो बात चल रही थी वहाँ पे। तो दूसरा राजा है बहलोल लोदी का पुत्र था निज़ाम खां, और ये जो है सिकंदर लोदी के नाम से या सुल्तान सिकंदर शाह के नाम से जो है या उपाधि के नाम से दिल्ली के सिंहासन पर बैठता है। पंद्रह सौ चार में सिकंदर लोदी ने आगरा शहर की स्थापना की थी, यानी कि आगरा की स्थापना किसने की थी? सिकंदर लोदी ने की थी। भूमि मापन के लिए प्रमाणिक पैमाना गजे सिकंदरी, इसको कई बार है ना ऐसे भी लिख देते हैं, गज ए सिकंदरी, ठीक है, कई बार इसको ऐसे भी लिख देते हैं तो कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, गज़े सिकंदरी का प्रचलन किसने किया था? सिकंदर लोदी ने किया था। गुलरुखी, गुलरुखी शीर्षक से फारसी कविताएँ लिखने वाला सुल्तान सिकंदर जो है लोदी था। यानी कि कुल मिला के ये कह सकते हो आप लोग कि ये जो है लिखने का शौक भी रखता था। उसके बाद सिकंदर लोदी ने आगरा को अपनी नई राजधानी बनाया था और इसके आदेश पर संस्कृत के एक आयुर्वेद ग्रंथ का फारसी में फहरंगे सिकंदरी के नाम से अनुवाद किया गया था। इसने नगरकोट के ज्वालामुखी मंदिर की मूर्ति को तोड़ दिया और उसके टुकड़ों को कसाईयों में बांट दिया था और उन कसाईयों को क्या कहा था कि मांस को तोलने के लिए आप जो है इन टुकड़ों को एक पैमाना मान सकते हैं। इसने मुसलमानों को ताज़िया निकालने के लिए और मुसलमान स्त्रियों को पीरों या फिर संतों की मज़ारों पर जाने के लिए प्रतिबंध लगा दिया था या रोक लगा दी थी। तो इस तरीके के काम जो है सिकंदर लोदी के बताए जाते हैं। मेन आप याद रखेंगे, आगरा को राजधानी बनाया और ये फारसी में लिख लेता था, कहने का मतलब ये है। दूसरा, ये नगरकोट ज्वालामुखी मंदिर की मूर्ति को तोड़ के टुकड़ों को जो है उसके टुकड़ों को, जो पत्थर के टुकड़े थे उसको कसाईयों को दे दिया था मांस को तोलने के लिए। और तीसरा ये जो है ये कह सकते हैं इसका मेन जो है काम मुस्लिम स्त्रियों को पीरों और संतों की मज़ारों पर जाने के लिए रोक लगा दी थी। फिर क्या हुआ, गले की बीमारी के कारण सिकंदर लोदी की मृत्यु हो जाती है 21 नवंबर 1517। 21 ज़रूरी नहीं है, नवंबर भी ज़रूरी नहीं है, बट 1517 तो ध्यान रखना ही पड़ेगा। 1517 में इसकी मृत्यु हो जाती है। इस दिन इसका पुत्र, इसी दिन 1517 में इसी दिन 21 नवंबर को ही इसका पुत्र इब्राहिम इब्राहिम शाह की उपाधि से जो है आगरा के सिंहासन पर बैठता है। आगरा के सिंहासन पर क्यों कह रहा है, दिल्ली के पे क्यों नहीं कह रहा? क्योंकि दिल्ली से आगरा जो है राजधानी शिफ्ट कर दी गई थी। किसके द्वारा? सिकंदर लोदी के द्वारा। संभवतः दिल्ली के सुल्तानों में सिकंदर लोदी जो है प्रथम स्थान सुल्तान था जो हिंदुओं के त्योहारों को मुख्यतः जो है सबसे ज़्यादा जो है उसका पसंदीदा त्यौहार था हिंदू त्यौहार होली, उसमें शामिल होता था। कहने का मतलब ये है कि सिकंदर लोदी जो है एक ऐसा सुल्तान था जो हिंदुओं के त्योहारों को भी पसंद करता था, ठीक है, और ज़्यादातर वो जो है होली को पसंद करता था और होली में वो भाग भी लेता था। दिल्ली की मोठ मस्जिद सिकंदर लोदी के प्रधानमंत्री या फिर वज़ीर मियाँ बोइया ने 1505 में बनवाई थी। मोठ मस्जिद को किसने बनवाया था? बोई मियाँ बोइया ने बनवाया था। और ये कौन था? ये प्रधानमंत्री था या फिर वजीर भी कह सकते हो आप। किसका? सिकंदर लोदी का। कब बनवाई थी ये? 1505 में। 21 अप्रैल 1526 को पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी बाबर से हार जाता है और इस युद्ध में वो मारा जाता है।
बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए निमंत्रण जो है किसने दिया था? पंजाब के शासक ने दिया था, दौलत खां लोधी। और ये दौलत खां लोधी कौन था? इब्राहिम लोधी का चाचा था, ठीक है। और इब्राहिम लोधी का जो चाचा था ना, आलम खां, ये जो है इसने बुलाया था, ठीक है। एक बार फिर से पॉइंट को रिकॉल करते हैं, शायद मैंने आपको कंफ्यूज कर दिया हो। बाबर को भारत पर आक्रमण के लिए निमंत्रण भेजा था पंजाब के शासक ने। पंजाब के शासक कौन थे? दौलत खां लोधी। और इब्राहिम लोधी के चाचा आलम खां ने दिया था, ठीक है। दौलत खां लोधी जो है इसका भाई बंद था, यानी कि आप ये कह सकते हो कि इसी के परिवार में से जो है बाबर को जो है इनवाइट किया गया था यहाँ पे आने के लिए कि आप जो है इसको हराओ और दिल्ली की गद्दी पर बैठ जाओ, या फिर इसको हराओ और हमें जो है इसको हारते हुए देखना है, मतलब अपने को अपना ही मारने वाला जो है सीन यहाँ पे देखने को मिला था हमें, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। और आज के आज की बात जो है यहीं तक रहने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कि सल्तनत कालीन जो शासन व्यवस्था थी वो किस प्रकार की थी, यानी कि पांचों जो डायनेस्टी थी हमारी, ठीक है ना, जो पांचों डायनेस्टी थी हमारी उस उनमें जो व्यवस्था थी ना वो किस तरीके की थी। फिर हम नेक्स्ट पॉइंट जो होगा वो थर्टी फर्स्ट पॉइंट होगा और इसमें हम पढ़ेंगे कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी, उसका शासन कैसे चल रहा था, किस किस ने उसके ऊपर राज किया था, क्या क्या वहाँ पे हो रहा था। थोड़ा सा साउथ में हम फिर से जो है जाएंगे। तो thanks for watching, thank you, thank you so much. मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में, जो कि हमारा किससे संबंधित होगा, शासन व्यवस्था से संबंधित होगा, जो कि दिल्ली सल्तनत के बारे में होगी। तो thanks for watching again, thank you, thank you so much.